धनतेरस आस्ट्रो टिप्स धनतेरस पर करें, ये साथ जोतिश उपाय कभी नहीं होगी पैसों की कमी धनतेरस, धनत्रयोच्षी का त्योहार लक्ष्मी जी की कृपा पाने और जीवन में सम्रिध्धी को आकर्शित करने का शुब अफसर है. इस दिन कुछ सरल जोतिशिय उपाय अपना कर आप अपने जीवन में धन और संपनता का आवान कर सकते हैं. यहां धनतेरस दो हजार चौबीस पर पांच विशेश जोतिशिय उपाय दिये गए हैं. एक, लक्षमी पूजन के साथ कुबेर मंत्र का जाप धनतेरस के दिन माता लक्षमी और भगवान कुबेर की पूजा का विशेश महत्व है. लक्ष्मी पूजन के साथ कुबेर मंत्र श्री हरीकली श्री सिद्ध लक्ष्मय नमह का 108 बार जाप करने से घर में धन की बरकत होती है 2. कुबेर यंत्र की स्थापनाइस दिन कुबेर यंत्र को घर के पूजा स्थल में स्थापित करना शुब माना जाता है इसे स्थापित करने के बाद नियमित रूप से इसकी पूजा करें यहां यंत्रधन की वृद्धी और स्थिर्ता को आकरशित करता है तीन घर के मुख्य दर्वाजे पर तेल का दीपक जलाए धंतरस की शाम को मुख्य दर्वाजे पर सर्सों के तेल का दीपक जलाने से नकारात्मक उर्जा समाप्थ होती है और घर में सकारात्मक उर्जा का संचार होता है दीपक के पास पांच कौडिया रखें जो समरिध्धी का प्रतीक मानी जाती है चार, हल्दी और चावल से स्वस्तिक बनाएंगर के मुख्य दर्वाजे पर हल्दी और चावल से स्वस्तिक बनाना शुब होता है यहाँ घर में सुक्समृद्धी और सकारात्मक्ता का प्रतीक माना जाता है और इसे लक्ष्मी जी के स्वागत के रूप में देखा जाता है पांच, चांदी का सिक्का खरीदे और लक्ष्मी जी के चरणों में रखें धंतेरस पर चांदी का सिक्का खरीदना भी शुब माना गया है इसे लक्ष्मी जी के चरणों में रख कर पूजा करें और इसे अपनी तिजोरी में रखें यह उपाय धन वृद्धी और आर्थिक स्थिर्ता लाने में सहायक होता है 6. तुलसी या अशोक का पेड लगाएं धंतेरस पर तुलसी या अशोक का पेड लगाने से समृद्धी, स्वास्थ्य और आध्यात्मिक विकास होता है तुलसी देवी लक्षमी के आशीरवाद को आकरशित करती है जबकि अशोक नकारात्मक उर्जा को दूर रखता है साथ जरूरतमंदों को दान दिन धनतेरस के दिन जरूरतमंदों को दान करने से समरिध्धी और धन की प्राप्ति होती है जरूरत मन्द लोगों को भोजन, कपड़े या पैसे दान करें यह उपाएं जिसे दान के नाम से जाना जाता है, कर्म को संतुलित करता है